बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आज के लेक्चर में हम देखने वाले हैं ARIMA model और sarima model या डिफरेंट किस्म के time series के forecasting मेथड्स के अंदर जो models हैं उनको किस तरीके से हमने यूटिलाइज करना है, और उसकी बेसिक हिस्ट्री से लेकर अंडरस्टैंडिंग के बाद हम उसकी कोडिंग करेंगे पाइथन के अंदर और कोशिश करेंगे कि एक पूरा ए टू ज़ी प्रोजेक्ट बनाएं स्टॉक मार्केट के डेटा के ऊपर और ट्राई करें कि एक फाइनल नोटबुक कैसे बनाई जाती है जो हम अपनी केगल की प्रोफाइल के ऊपर या हम गिटहब के ऊपर उसे अपलोड कर सकते हैं to teach people as well, ताकि लोगों का भी भला हो इसमें। इससे आपका पोर्टफोलियो भी बनेगा और इससे आपको फ़ायदा भी होगा फ्यूचर के अंदर। तो स्टार्ट करने से पहले एक बात याद रखेंगे प्लीज़ के साथ साथ इसको परफॉर्म करते जाएंगे तो आपका फ़ायदा है, नहीं भी करेंगे तो ऑब्वियसली आपको दोबारा से इस वीडियो को देखना पड़ेगा and it will take time. तो let's begin. सबसे पहली बात, ARIMA या A R I M A, ARIMA model एक ऐसा मॉडल है जो बेसिकली दो डिफरेंट टेक्निक्स के ऊपर बेस करता है। ए का मतलब है ऑटो रिग्रेशन, ए आर का, एंड then आपके पास आई आता है जिसका मतलब है integration, and then M A है जिसका मतलब है मूविंग एवरेज। ऑटो रिग्रेशन मतलब पहला काम, and then integration and then moving average. इसको अगर मिलाया जाए तो इसको auto regressive integrated moving average model बोला जाता है। But we will see in a minute कि किस तरीके से ये बना है और इसकी हिस्ट्री क्या है। ये आपके सामने स्क्रीन शेयर हो रही होगी, इसके ऊपर ARIMA model की जो मेन जिस चीज की ये एब्रीवेशन है वो है auto regressive integrated moving average, ठीक है। और ये एक forecasting टेक्निक है। forecasting का मतलब ये होता है कि prediction on the base of time, जिसकी बेस में हम फ्यूचर को फोरकास्ट करते हैं विद टाइम, ठीक है। मतलब फ्यूचर में जब हम कोई प्रेडिक्शन करते हैं विद टाइम उसे हम forecasting बोलते हैं। तो ये वही टेक्निक है जो फ्यूचर वैल्यूज को सीरीज बेस को इंटायरली ओन इनर्शिया, यानी कि अपने ही इनर्शिया, जो पिछला वेट होता है पूरी एक टाइम का, हर एक टाइम डिपेंडेंट डेटा सेट का, उन वेट्स की बेस पे ये फ्यूचर डेटा को प्रेडिक्ट करती है। ऑब्वियसली time series analysis के अंदर होता ही है और इसी तरीके से आपकी प्रेडिक्शन जो है वो मूव कर रही होती है। इसकी मेन एप्लीकेशन है ना जो, वो area of short term forecasting के अंदर बहुत ज्यादा है। यानी कि अगर आप बिल्कुल शॉर्ट टर्म फोरकास्ट कर रहे हैं ना किसी चीज की, फॉर एग्जांपल एटलीस्ट आपके पास फोर्टी पॉइंट्स का हिस्टोरिकल डेटा है और आप बिल्कुल शॉर्ट टर्म यानी कि दस दिन पंद्रह दिन की forecasting करें, then it's very valuable और वहां पे ये अच्छा काम करती है। और इसी वजह से ARIMA model जो है ये ज्यादातर यूज किया जाता है जब आप बिल्कुल शॉर्ट टर्म forecasting करते हैं to get more accurate value. अब इसकी कुछ अजम्पशंस भी हैं जो मैं आपको बाद में बताता हूँ, but before that ARIMA model जो है ये एक स्टैटिस्टिकल मॉडल है। और आपको जैसे मैंने स्टार्ट में Machine Learning के बताया था कि Machine Learning की जितनी भी टेक्निक्स हैं सबकी सब स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स हैं, स्टैटिस्टिक्स से वो ऊपर मूव करते जाती हैं। अगर आप इसको, इसकी मेन अजम्पशन को पढ़ें तो it works best when data exhibits a stable और कंसिस्टेंट पैटर्न। पैटर्न। स्टेबल या कंसिस्टेंट पैटर्न का मतलब ये है कि डेटा अगर स्टेशनरिटी को शो करेगा तब आप इसको लगाते हैं, ठीक है। यानी कि आपके डेटा के अंदर स्टेशनरिटी होना जरूरी है। अगर स्टेशनरिटी नहीं होती, there are some other parameters, for example like seasonality है या कुछ और इसके अंदर इन्वॉल्व है, देन वी विल सी कि हमने किस तरीके से इसको इम्प्लीमेंट करना है। और हमने ये भी देखना है कि आउटलायर्स बिल्कुल कम हो, क्योंकि जब आउटलायर्स ज़्यादा हैं तो डेटा ज़्यादा रैंडम हो जाता है, जिसकी वजह से आपके डेटा के अंदर डिफरेंट किस्म के पैटर्न्स शो होना स्टार्ट हो जाते हैं या तो बिल्कुल ही वाइट नॉइज आना स्टार्ट हो जाता है। तो हमने ये टर्म्स पहले भी देखी थी। अब क्विक हिस्ट्री इसकी देखते हैं कि ARIMA model जो है वो कब बना था, कैसे बना था। अगर आप हिस्ट्री में जाएं तो ये दो मॉडल से मिलके बना है और एक टेक्निक से मिलके बना है, दो मॉडल और एक टेक्निक। ऑटो रिग्रेसिव models जो हैं, जिनको हम ए आर models बोलते हैं, वो time series के एनालिसिस के लिए 1920 से 1930s के अंदर यूज किए जाते रहे हैं। यूल एंड वॉकर, ये दो ऐसे साइंटिस्ट थे जिनकी बेस पे इन्होंने ये मॉडल को प्रिपेयर किया था, and then they were using this auto regressive model to describe certain types of time series data, जिसके अंदर डिफरेंट काइंड का डेटा था कि किसने कितना अटेंडेंस लगाई या काम के ऊपर कितने लोग आए या चीज़ों की प्राइसेस जो है उनको मेंटेन करते होते थे। आपको पता है कि हिस्ट्री के अंदर इकोनॉमिक्स जो है इसकी हिस्ट्री बड़ी बैक बैक डोर से आती है और बहुत ही मतलब आप कह सकते हैं कि अगर 900 से ऊपर देखा जाए तो इकोनॉमिक्स स्टार्ट हो गई थी। इवन बिफोर that जो बेसिक इकोनॉमिक्स है कंट्री लेवल के ऊपर के चीज़ों को मैनेज कैसे किया जाता था, टैक्स किसने पे किया, कितना पे किया, तो उसके हिसाब से लोग अंदाज़ा लगाते थे कि ये कितना कमा रहा है based on the time series, कि इस माह में इसका इतना टैक्स आया तो इसका मतलब ये है कि इसने इतना कमाया, इस एक स्पेसिफिक स्टेट ने इतना कमाया बेस्ड ऑन द टैक्सेशन। तो वो time series के डेटा के बेस पे उनको फिर कुछ डिफरेंट किस्म की रिलैक्सेशन भी दिया करते थे। इंडिया पाकिस्तान के अंदर अगर देखा जाए तो आपको पता होगा कि एक रिसेंटली एक पद्मावत के नाम से मेरे ख्याल से मूवी आई थी, जिसके अंदर एक क्या नाम था उनका, खिलजी करके, आप आप में से किसी को याद है उनका नाम, कौन से खिलजी थे वो? This is just a question, मुझे वो खिलजी का नाम भूल गया। बहरहाल अक्सर लोग ये कहते हैं कि इंडिया यानी कि बर्रे सगीर के अंदर अलाउद्दीन खिलजी, यस, बर्रे सगीर के अंदर इकोनॉमिक्स को जो मेंटेन करने वाले थे, जो नए काफ़ी रूल देने वाले थे, वो अलाउद्दीन खिलजी थे। I am not sure about that history, लेकिन आप इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं and you can think about it. By the way, 1920 से 1930s तक ये ऑटो रिग्रेसिव models आना स्टार्ट हो गए। Before that people were just writing down everything without modelling anything, सिर्फ राइट डाउन करते थे और खुद से ट्रेंड देखते थे डेटा के अंदर। लेकिन जैसे ये मॉडल इन्होंने पेश किया, इसके बाद 1920 से 1930 तक हमारे पास ऑटो रिग्रेसिव मॉडल आने लग गए। इसका मतलब ये था कि the current value of a series is explained by its previous values. मतलब ये कि जो इस वक्त करंट वैल्यू चल रही है उसकी बेस पे प्रीवियस जो है वो वो प्रीवियस की बेस पे बताई जा रही है। तो यही time series analysis है। But at that point they say कि जो उस स्पेसिफिक टाइम पॉइंट के ऊपर कोई वैल्यू आई थी वही उसके स्पेसिफिक टाइम पॉइंट पे मैनेज करेगी। फॉर एग्जांपल अगर किसी का जून का डेटा हमारे पास पड़ा हुआ है तो जुलाई का जून के साथ मैच नहीं करेगा, बट पिछले साल का जून का डेटा उसके साथ मैच करने वाला है। So they were saying in a way the current value of series is explained by its previous value, उसी सीरीज की प्रीवियस वैल्यूज की बेस पे, ठीक है। So now we will see कि फिर उसके बाद हमारे पास moving average I which was from 1940s to 1950, और मूविंग एवरेज models जो है इनके अंदर ये देखा जाता था कि इसकी सीरीज जो है पास्ट एरर टर्म्स के साथ मेंटेन की जाती है। आपको पता है जब हमारे पास एक मूविंग एवरेज आती है, इसका मतलब ये है कि एवरेज अगर किसी चीज की हमने लगाई है तो उसके साथ स्टैंडर्ड एरर भी साथ में मूव कर रही है, जिसको हम सेंट्रल टेंडेंसी बोलते हैं स्टेटिस्टिक्स की जुबान के अंदर। तो जब हमारे पास सेंट्रल टेंडेंसी भी साथ साथ मूव कर रही है तो एरर टर्म्स की बेस पे हम बेसिकली डिटेक्ट करते हैं कि कितनी अगली वाली प्रेडिक्शन जो है वो हमने करनी है, खासतौर पे मॉडल प्रेडिक्ट करता है। तो इसकी कंट्रीब्यूशन हैं to the development of MA models are often attributed to the statisticians like, जिनका नाम है जनाब स्लुट्स्काई एंड वोल्ड। ये दो बंदों के नाम इसका सेहरा जाता है कि इन्होंने बेसिकली 1940 से 1950 के अंदर मूविंग एवरेज के models पेश किए। फिर एक इंटीग्रेशन की टेक्निक आई। ये आइडिया ऐसा था कि आप इंटीग्रेट करते हैं differencing a time series to achieve stationarity, यानी कि आप करंट टाइम में से, यानी कि करंट टाइम के प्रेडिक्शन में से पिछले को माइनस कर देते हैं और फिर उससे पिछले को डिफरेंस निकालते हैं, फिर इस तरीके से पीछे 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 जाते हैं, जिससे क्या होता है आपका डेटा स्टेशनरिटी की तरफ चले जाता है। स्टेशनरिटी का मतलब होता है कि जिसमें खास तौर पे कोई पैटर्न या कोई ट्रेंड नजर ना आया हमें, बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन है, यानी कि आपकी एवरेज पूरे डेटा में वो चेंज ही ना हो। तो ये ओल्ड टेक्निक थी, क्यों यूज की जाती थी, इसकी मेन वजह जो थी वो हम देखेंगे ARIMA model के अंदर और फिर हम इसका अंदाजा लगाएंगे कि इसका फायदा कैसे हुआ। Then ARIMA model आया। ARIMA क्या है जनाब? The development of ARIMA model is often attributed to George Box and Gwilym Jenkins. 1970 के अंदर इन्होंने मॉडल दिया। आप अंदाजा लगाएं कि 30 और 20 50 और 3 53 साल पुराना मॉडल है ये। सेवेंटीज के अंदर भी आया हो, चलो 50 साल पुराना अगर लगा लिया जाए तो उन्होंने इस मॉडल को एक अप्रोच के तौर पे यूज किया टू स्टडी या analyse the economic and industrial time series data, क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन उस नाइनटीन सेवेंटीज के बाद आना स्टार्ट हो गया था। At that point they started thinking कि चलो कोई एक ऐसा मॉडल बनाया जाए by actually integrating two models, जिसका नाम है ऑटो रिग्रेसिव, ऑटो रिग्रेसिव मॉडल और दूसरा मूविंग एवरेज मॉडल। तो उन्होंने जब इसको इंप्लीमेंट किया, इंटीग्रेट किया, तो then ARIMA came into existence. और इसका मेन फंक्शन था इकोनॉमी, इकोनॉमिक मॉडल या industrial time series data. Industry भी जो है वो भी इकोनॉमी के ऊपर डिपेंड करती है। सो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप इकोनॉमी को या इकोनॉमी को या इकोनॉमिक models को यूज करना चाहते हैं तो ARIMA was first few models के अंदर ARIMA का भी जो है वो इंक्लूड किया जाता है। और बेसिकली उन्होंने एक बुक पब्लिश की थी जो बड़ी एक ट्रेडिशनल और क्लासिकल बुक मानी जाती है, time series analysis forecasting and control. ये नाइनटीन सेवेंटीज के अंदर ही ये बुक पब्लिश की गई थी, 1970 या 1971 का दौर बताया जाता है। बट एट that point ये जो वर्क था बड़ा ही जो है सराहा गया थ्रू इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स या इकोनोमेट्रिक्स के models के अंदर बहुत ही इनका काम सराहा जाता है, क्योंकि इनके, इन्होंने एक मेथोडोलॉजी भी दी थी जिसका नाम है बॉक्स जेंकिंस, क्योंकि ये इनका नाम है बॉक्स और इनका सेकंड नेम है जेंकिंस। इन्होंने बाकायदा एक मेथोडोलॉजी दी थी जो आइडेंटिफाई करती थी, एस्टिमेट करती थी based on the ARIMA models. क्या एस्टिमेट करती थी, कौन कौन सी चीजें थी, we will see in a minute now. अब आप अंदाजा लगाएं कि अगर 50 साल पुराना मॉडल है, अब क्यों इसका हम यूज कर रहे हैं, वजह क्या है? So there are many things जो उस वक्त नहीं थी। उस वक्त डेटा कम था, डिजिटलाइज इंडस्ट्री कम हुई थी, इकोनॉमी जो है हमारी इकोनॉमी जिसे हम बोलते हैं वो भी डिजिटलाइज कम हुई थी। इस वजह से डेटा को कंप्यूट, डेटा पहले तो था ही नहीं, अगर डेटा आ गया तो कंप्यूटेशन पावर कम थी। इस वक्त हर एक चीज डिजिटलाइज है। आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करते हैं, आपकी डिजिटलाइज इनकम वहां पे जा रही है, मतलब आपने जहां से पैसे लिए, जहां पे पे किए, everything is on record. So there are many many thing involve in these kind of data set. और इवन दो स्टॉक मार्केट का डेटा आ गया हमारे पास और डिफरेंट अदर प्रोडक्ट का डेटा आ गया। So ARIMA models can actually work very well now. Let's see कि ये तो हो गया जी हमारे पास ARIMA model. और फिर अगर हम ये देखें कि जैसे हमारे पास ARIMA model आया ना, इसके बाद 1970 के बाद सिर्फ ARIMA model अकेला नहीं रहा, ये बहुत ज्यादा फील्ड में यूज होना स्टार्ट हो गया। इकोनॉमिक्स में तो होता ही है, बिजनेस में जाने लग गया, इंजीनियरिंग में जाने लग गया फॉर time series forecasting, फिर बायोलॉजिकल या नेचुरल साइंसेज के अंदर भी आ गया। तो जब ये मॉडल डिफरेंट जगहों पे यूज करना स्टार्ट किया लोगों ने, और आज के दौर में डेटा साइंटिस्ट हर जगह पे इसे लगा रहे हैं, तो क्या हुआ, इसकी एक्सटेंशंस बनती गई। जैसे ये नेचुरल साइंस में आया, उन्होंने साइक्लिक पैटर्न्स देखना स्टार्ट कर दिए डिफरेंट किस्म के डेटा के, फॉर एग्जांपल टेम्परेचर का। देन दे स्टार्टेड सेइंग कि अच्छा अगर इसके अंदर हम सीजनल वेरिएशन ऐड कर दें तो ये सरीमा हो जाएगा। सिर्फ सीजन इसमें ऐड किया उन्होंने तो ये सरीमा हो गया। और अगर आपके पास एरीमैक्स एक अदर मॉडल है जिसको हम कहते हैं अरीमा विद एक्सोजीनियस इनपुट्स, इसका मतलब ये है कि अगर आप डिफरेंट प्रेडिक्टर्स को इसके अंदर ऐड कर दें तो इसको हम आरीमैक्स बोल देते हैं, ठीक है। सो ये दो इसकी एक्सटेंशन है। इसके अलावा लोग अभी भी इसके ऊपर थ्योरेटिक, थ्योरेटिकल पार्ट के ऊपर काम कर रहे हैं। और आजकल जो लोग हैं, अगर आपको नहीं पता तो time series के एनालिसिस के अंदर जिसको अरीमा का नहीं पता ना, उसे कक कंडा नहीं पता, ठीक है। सो अगर आपको अरीमा के मॉडल के बारे में इंफॉर्मेशन है, you know some things जिनको पीडीक्यू बोलते हैं अरीमा के मॉडल के अंदर, you can do a lot of things in time series analysis. और बड़े-बड़े डेटा साइंटिस्ट जो हैं वो अरीमा, सरीमा और आरीमैक्स के ऊपर बड़ा फोकस करते हैं। सो लेट्स सी कि ये बेसिक मॉडल हमारे पास बताता है कि जी शॉर्ट टर्म के लिए forecasting भी शॉर्ट टर्म करनी है और एटलीस्ट 40 प्रीवियस हिस्टोरिकल पॉइंट्स होने चाहिए, एटलीस्ट कहा है मैंने, नॉट एट मोस्ट। 40 से ज्यादा हो इट्स फाइन, 40 से कम होंगे नॉट गुड, गलत आपको आंसर देंगे। फिर जाहिर बात है जब भी हम कोई स्टैटिस्टिक्स का मॉडल देखते हैं हम अजम्पशंस जरूर देखते हैं।
अजम्पशंस क्या होती हैं? अजम्पशंस होती हैं कि अगर डेटा के अंदर ये सारी खसूसियात हों तब ARIMA लगना है, अदरवाइज ARIMA नहीं लगेगा। अगर लगेगा तो अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा। अजम्पशन का मतलब है कि हम अज्यूम कर रहे हैं जो डेटा आप ARIMA को दे रहे हैं वो इन खसूसियात का हामिल है। समझ आई? मतलब ये कि बिरयानी बनानी है, बिरयानी च-, उन चावलों की सिर्फ नहीं बनेगी, उसके साथ मसाले भी आपको चाहिए और कुछ लवाजमात चाहिए जो बिरयानी के लिए ज़रूरी हैं। तो वो उन चावलों को और भी टेस्टी बना के डिफरेंट किस्म में चिकन बिरयानी बनानी तो उसमें चिकन डालेंगे। So there are many other things. तो अजम्पशन की अगर बात की जाए, आप कभी भी इटालियन राइस की बिरयानी नहीं बना सकते, बनाएंगे तो वो चिप चिप हो जाएगी, उसकी ख़राब हो जाएंगी, क्योंकि because those rice are meant for risotto या सम अदर डिशेस। तो आपने बासमती की बिरयानी बनानी होती है। सो उस अब ARIMA के अंदर जो अजम्पशंस हैं, मोटी मोटी अजम्पशंस मैं आपको पहले बता देता हूँ, and then we will go in details one by one. पहली है जी स्टेशनरिटी होना जरूरी है। डेटा आर या इज, आपका जितना डेटा है वो स्टेशनरिटी का हामिल है, यानी कि डेटा के अंदर आपका स्टैटिस्टिकल टर्म सेम रहती है जो आप हिस्टोरिकल पॉइंट दे रहे हैं, वो चेंज नहीं होती, मतलब कोई वेरिएशन नहीं आती। वी विल सी कि स्टेशनरिटी का कैसे मतलब होता है। फॉर एग्जांपल ARIMA model ये कहता है कि डेटा स्टेशनरी है, ठीक है। A stationary time series is one whose properties do not depend on the time at which the store, uh, series is observed. कि टाइम पे डिपेंड ना करे। फॉर एग्जांपल ये ना हो कि टेम्परेचर सिर्फ जून में ही ऊपर जा रहा है, टाइम पे डिपेंड ना करे वो, ठीक है। तो उसका मतलब ये है कि जून में ही सिर्फ टेम्परेचर ऊपर नहीं जा रहा, it should go for example in December भी टेम्परेचर ऊपर जा रहा है। तो ये सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूं मैं, but we will see in, in another word कि स्टेशनरी time series वो होती है जिसकी प्रॉपर्टी डिपेंड नहीं करती टाइम के ऊपर, चेंज होती है, टाइम डिपेंडेंट नहीं होती, ठीक है। इसकी एग्जांपल वही है कि सिर्फ जून में टेम्परेचर अप नहीं हो रहा, अगले महीनों में भी हो रहा है। In other words, it assumes that mean, variance and autocorrelation structure do not change over time. We will see कि ये तीन क्या है। मीन का आपको पता है, वेरिएंस का भी आपको पता है, ऑटो कोरिलेशन मैंने उस दिन बताया था कि आपका सेम स्टेप जो आ रहा है वो चेंज ना करे over time. We will see that कि वो क्या चीज होती है। अगर स्टेशनरी डेटा नहीं है, डेटा में स्टेशनरिटी नहीं है, they need to be transformed so that they are stationary data. For example, यहाँ पे अगर आपका डेटा स्टेशनरिटी में नहीं आता तो देयर आर सम models जो उसको स्टेशनरी डेटा में कन्वर्ट कर देते हैं। एडीएफ मॉडल याद है?
मैंने आपको एडीएफ मॉडल बनाया बताया था, तो वो हम इसके अंदर यूज कर सकते हैं to convert this data into stationary data. This is often done by differencing the data, logarithmic transformation और डिफ्लेशन बाय कंट्रोल सीरीज। तो हम क्या करते हैं, बेसिकली डेटा, सीधी सी बात है, डेटा में से हवा निकाल देते हैं। जहां पे ज्यादातर हुजम आ रहा होता है, अगर उसको हम बिल्कुल ही नॉर्मलाइज कर देंगे, लॉगरिथमिक ट्रांसफॉर्म कर देंगे, सो उसकी डिपेंडेंस खत्म हो जाएगी based on some other data points. इसको फर्दर हम देखेंगे भी, and then you will learn कि ये किस तरीके से काम करता है। राइट, अब आगे चलते हैं। लीनियरिटी। लीनियरिटी क्या होती है? एक डेटा का लीनियर ट्रेंड बनाना, या बिल्कुल ऊपर की तरफ जा रहा है डेटा या बिल्कुल नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ARIMA क्या कहता है। ARIMA कहता है the ARIMA model assumes that the data can be fitted to a linear model, कि इसकी हम लीनियर रिग्रेशन कर सकते हैं, इन अदर वर्ड्स। तो अगर आपके डेटा में लीनियर मॉडल नहीं बनता, you can not fit ARIMA model. Obviously आप लगा सकते हैं, लेकिन उसका आंसर गलत आएगा या कम, या आप कह लें कि एक्यूरेट नहीं आएगा। This is why it is important to check the residuals of your ARIMA model to ensure that they are random and normally distributed around zero. ठीक है, इसका मतलब ये है कि जब रेजिडुअल्स की बात होती है तो वो रैंडम होंगे, और नॉर्मली का मतलब ये होता है कि दोनों साइडों पे जीरो के सेम फॉर्म के अंदर होंगे। ये नहीं होगा कि एक साइड पे ज्यादा हो और एक साइड पे कम हो, तो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे रेजिड्यूल्स, जो हम डिकम्पोज करके निकालते हैं, जिनको हम एरर्स बोलते हैं या वेरिएंस बोलते हैं। If they show any pattern or aren't normally distributed, this could be an indication then your data is not linear and the ARIMA model may not be the best choice. ठीक है, सो आपका डेटा लीनियर होना जरूरी है। याद है आपको स्टार्ट में मैंने आपको पैरामेट्रिक मेथड्स के कुछ अजम्पशंस बताई थी कि डेटा आपका नॉर्मल होना चाहिए, होमोजीनियस होना चाहिए, सो ऑन एंड सो फोर्थ। ये ARIMA की है, स्टेशनरिटी, लीनियरिटी, दो हो गए। फिर नॉट सडन जंप्स और ब्रेक्स, मतलब खड्डे वाला रास्ता या खड्डे वाला डेटा नहीं होना चाहिए, मतलब आपकी गाड़ी स्मूथ जानी चाहिए। स्टेशनरिटी यही है ना कि वेरिएशन ना हो उसके अंदर, टाइम डिपेंडेंट, बिल्कुल स्मूथ जा रही हो, या ऊपर को या नीचे को, जिधर भी जा रही है वो स्मूथ वेरिएशन हो रही है। सो वी विल सी कि ARIMA model assume that the underlying time series data does not have sudden jumps और ब्रेक्स। तो बहुत ही सादा, सीधा सादा डेटा हो, कोई खड्डे वाला या ऊपर नीचे होने वाला डेटा ना हो। अगर वो है तो आपका मतलब ये है कि आप ARIMA ना यूज करें। फिर आगे आता है नो मिसिंग वैल्यूज। अगर इसमें मिसिंग वैल्यूज हैं तो आपने पहले तो उसे इंप्यूट करना है, अगर फिर भी आप इंप्यूट नहीं कर रहे तो डायरेक्ट ARIMA model ना लगाएं, मिसिंग वैल्यूज को भी चेक करें। एंड देन इन्वर्टिबिलिटी, ये क्या चीज होती है? For the moving average part of the model, the ARIMA model assume that the error terms, जिसको हम नॉइज बोलते हैं, वो क्या है, are generated by linear combination of white noise error terms. This assumption is referred to as invertibility. A process is said to be invertible if the current value of the time series can be expressed as the linear combination of the uh, past white noises. इसका सिंपल मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई वैल्यू फाइनल आ रही है ना, जब आप उसको चेक करें तो वो पिछली जितनी भी आपके वाइट नॉइजेज है उसका लीनियर कॉम्बिनेशन हो, यानी कि वो मिलके आपका अगली वैल्यू को बना रहे हो। वाइट नॉइजेज का मतलब ये होता है कि वो डेटा के अंदर जो वेरिएशन आ रही है which doesn't follow a stationarity, या कोई वो एक स्पेसिफिक पैटर्न ना देख रहे हो, ठीक है, रैंडमनेस जो होती है उस रैंडमनेस की लीनियर कॉम्बिनेशन को अप्रोच करके ये बताता है। मैं इसकी मिसाल ऐसे देता हूँ कि यहाँ पे अगर हमारे पास इस तरीके से डेटा जा रहा है तो अगर मैं इसका लीनियर कॉम्बिनेशन लूं तो that would be this line, fitted line. तो जो प्रेडिक्शन है वो इनका लीनियर कॉम्बिनेशन हो बेसिकली, जिसको हम इन्वर्टिबिलिटी बोलते हैं, ठीक है। So this should be there. अब ये बेसिक अजम्पशन है, अगर ये फुल अप नहीं होती इसका मतलब ये है कि आपका ARIMA model इस पे फिट नहीं बैठना। अगर ये सब की सब फॉर एग्जांपल डेटा स्टेशनरिटी इनको फॉलो नहीं कर रहा, you have to do the transform the data into stationarity data, stationary data. Linear trend को फॉलो नहीं कर रहा तो you have to make some linear trend. वो कैसे बनते हैं वी विल सी दैट। फिर ब्रेक्स नहीं होने चाहिए, मिसिंग वैल्यूज नहीं होनी चाहिए और इन्वर्टिबिलिटी होनी चाहिए। लेट्स सी, ये सारी चीजें आपको पता चल गई, अजम्पशन का पता चल गया, ARIMA model का पता चल गया कि कैसे काम करता है, और आपको मैंने हिस्ट्री बता दी कि 40 पॉइंट्स होना ज़रूरी है, यानी कि एटलीस्ट 40 डेटा पॉइंट्स होना ज़रूरी है। वो एक दिन के हो सकते हैं, वो एक महीने के हो सकते हैं, वो एक साल के हो सकते हैं। You have to see that sudden time stamp over there. अब बात करते हैं कि ARIMA के अंदर तीन बेसिक इंपॉर्टेंट चीज़ें कौन-कौन सी होती हैं और उनको किस तरीके से हमने फॉलो अप करना है। बेसिक रन डाउन मैं आपको दोबारा से एक दफ़ा बता दूं कि ए आर एम ए ये दो models होते हैं, ऑटो रिग्रेशन या ऑटो रिग्रेसिव models और मूविंग एवरेज। ये दोनों की इंटीग्रेशन से हमारे पास ARIMA बनता है। अब इन दोनों को बारी बारी देखते हैं ये क्या है। ए आर ये होता है a model that uses the dependent relationship between an observation and some number of lagged observation, यानी कि प्रीवियस पीरियड्स। आप क्या करते हैं, डिपेंडेंट रिलेशनशिप फाइंड आउट करते हैं बिटवीन एन ऑब्जर्वेशन जो आप ऑब्जर्व कर रहे हैं या प्रिडिक्ट कर रहे हैं एट द एंड, और अपना उसके प्रीवियस की लैग्ड ऑब्जर्वेशन, यानी कि लैग्ड का मतलब ये है कि उससे पीछे एक टाइम से गुजर के जो ऑब्जर्वेशन आपके पास आई है उनका कौन सा रिलेशनशिप है। मिसाल के तौर पे मैं आपको शुरू से लीनियर रिग्रेशन की कुछ इस तरीके से मिसाल देता आया हूँ कि ये अगर आपके पास फूड है इसको खाने से आपका वेट तो है वो बढ़ेगा, ठीक है। तो आप अगर चेक करें आपके पास यहाँ पे ऑब्जर्वेशन है तो यहाँ पे कोई डिपेंडेंट रिलेशनशिप इसके साथ आपका हो, यानी कि ये जो दो वैल्यूज आपके पास आ रही हैं इन दोनों का आपस में डिपेंडेंट रिलेशनशिप है। मतलब क्या कि अगर फूड आपने कम खाया तो वेट इतना है, ज्यादा खाया तो वेट इतना है। So this is called dependent relationship, ठीक है। प्रीवियस ऑब्जर्वेशन का या प्रीवियस पीरियड का करंट ऑब्जर्वेशन से, इसको हम ऑटो रिग्रेसिव मॉडल कहते हैं। और ये असल में, अ, इन models के अंदर ऑटो रिग्रेशन इस वजह से यूज की जाती है because we have to see three patterns. पहला हो गया आपका dependent relationship. Next now we will move towards moving average, a model that uses dependency between an observation and a residual error from a moving average model applied to lagged observation. यानी कि पिछली ऑब्जर्वेशन से जो आपके पास एरर्स आ रही हैं, अब उसका रिलेशनशिप हम देखते हैं अपनी ऑब्जर्वेशन के साथ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपकी अगर इस तरीके से मॉडल ऊपर को जा रहा है, ये आपकी जनरल लाइन इसके अंदर फिट हो रही है which is also an observation from ARIMA model, एक अजम्पशन है उसकी, ये मैंने प्रेडिक्शन दी है। अब इस पॉइंट का रिलेशनशिप पहले हमने देखा इन पॉइंट्स की ऑब्जर्वेशन के साथ, फॉर एग्जांपल ये वाली ऑब्जर्वेशन या ये वाली ऑब्जर्वेशन के साथ, ये हमने देखा। अब हमने क्या करना है, इस पॉइंट के इर्द गिर्द, यानी कि इस पॉइंट और इसके इर्द गिर्द के पॉइंट की इस तरीके से हम एक एवरेज बनाते हैं तीनों की, कि तीनों की सेंटर एवरेज क्या है और उसके इर्द गिर्द इसका रेजिडुअल होते हैं। तो ये दोनों जो रेजिडुअल हैं इसके, इसकी बेस पे हम चेक करेंगे कि एवरेज का इसके साथ क्या रिलेशनशिप बन रहा है। इसको हम मूविंग एवरेज बोलते हैं बेसिकली। तो अगर हमारे पास इन दोनों का रिलेशनशिप बन रहा हो तो उस रिलेशनशिप की बेस पे अगर हम कोई प्रेडिक्शन करते हैं that is called moving average models. अब तीसरी टर्म आती है इसमें इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन आपको पता है कि the use of differencing of raw observations, subtracting an observation from an observation at previous time step, यानी कि एक नई ऑब्जर्वेशन को पिछली वाली में से माइनस कर दें। मतलब अगर मेरे पास टेम्परेचर 17 आया है अब, तो कल अगर मेरे पास 16 था तो हमने पिछली वाली में से नई ऑब्जर्वेशन को माइनस करना है, जो भी हमारे पास वैल्यू आएगी उसको हम in order to make the time series stationarity, जब हम उसको लिखेंगे ना तो हमारा जो ट्रेंड है वो बिल्कुल स्टेशनरिटी ऊपर जाएगा, कोई वेरिएशन के साथ नहीं ऊपर जा रहा हो। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक, एक छोटी सी बात समझाता हूँ। अब अगर मेरे पास ये इस तरीके से ट्रेंड जा रहा है ऊपर को और दूसरा मेरे पास ट्रेंड जा रहा है इस तरीके से, जा ऊपर को ही रहे हैं और दोनों पे एक लाइन फिट हो रही है, आपको क्या लगता है इन दोनों में से स्टेशनरिटी डेटा कौन सा है जिसके अंदर स्टेशनरिटी है?
ये वाला है ना, क्योंकि ये बिल्कुल स्मूथली ऊपर को मूव कर रहा है, कोई बड़ी वेरिएशंस नहीं है, ठीक है। तो इस स्टेशनरिटी को मेंटेन करने के लिए आप क्या करते हैं, पहली ऑब्जर्वेशन में से दूसरी को माइनस कर देते हैं, तो आपके पास जो ट्रेंड लाइन बन रही होती है वो बिल्कुल स्मूथ हो जाती है। इसी चीज को हम स्मूथिंग द वेरिएशन बोलते हैं। जब हमने, अ, पिछले दिनों time series के अंदर मैंने आपको स्मूथनेस का एक फैक्टर पढ़ाया था, that we can get by, um, uh, taking a difference from the observed and then taking it out from the previous one. तो इस तरीके से ये हमारे पास इस तरह डेटा आता है। बाय द वे जब कोडिंग में हम देखेंगे तो ये आपको और भी क्लियर हो जाएगा। ओके, अच्छा, अब ये तो तीन चीजें मैं आपको पहले बताई कि ऑटो रिग्रेसिव मॉडल या ऑटो रिग्रेशन जो है वो सेम चीज है। इसकी बेस पे हम इंटीग्रेशन करते हैं मूविंग एवरेज के साथ, तो ये हमारे पास ARIMA बन जाता है। अब ARIMA model are generally donated by ARIMA का पी, डी एंड क्यू। ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं ARIMA model के अंदर, पी, डी एंड क्यू। ये याद रखनी है आपने क्योंकि ARIMA के अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। ये पैरामीटर्स हैं which are always non negative, यानी कि नेगेटिव नहीं होंगे कभी भी, कभी भी इनकी वैल्यू नेगेटिव नहीं होगी, ठीक है। अब ये पैरामीटर क्या शो करते हैं, P is the order, ठीक है, या number of time lags of the auto regressive model. ये वैल्यू P आई है आपकी ऑटो रिग्रेसिव models के अंदर से, ठीक है। P जो आया आपका, this is number of time lags. फिर हमारे पास अगली चीज आती है D। D is the degree of differencing, यानी कि the number of times the data have had past values subtracted. जितनी दफा पिछली वैल्यू में से अगली वैल्यू को निकाला गया वो सारा नंबर ऑफ टाइम्स हमारे पास आ गया, which is usually done in integration. And then Q, Q is the order of moving average model. तो इसका मतलब है हमारे पास एक फैक्टर आना है ऑटो रिग्रेशन का, रिग्रेशन का, डी आया इंटीग्रेशन से, क्यू आया हमारे पास मूविंग एवरेज मॉडल से। तो ये तीन फैक्टर जो हमारे पास आते हैं इसकी बेस पे हम अंदाजा लगाते हैं कि हमारा मॉडल जो है वो कितना फिट बैठेगा, ठीक है। और अक्सर औकात जब आप स्टेशनरिटी की बात करते हैं तो हमारे पास जाहिर बात है अगर डी की वैल्यू, अगर हम इस, अगर डिग्री ऑफ डिफरेंसिंग यानी कि कितना आपने डिफरेंस लिया है, कितनी दफा डिफरेंस लिया है from observed value to the past values, उसकी बेस पे अगर डी को हम डिसाइड करते हैं तो हम ये भी देख सकते हैं कि डेटा स्टेशनरिटी में था या नहीं था। सो, अगर हम डी की वैल्यू जीरो रखते हैं तो वही अज्यूम के डेटा ऑलरेडी स्टेशनरिटी में, अगर नहीं है तो फिर हम उसको कन्वर्ट करके डी की वैल्यू वन करते हैं। But we will see that, जारी बात है कोडिंग में जाएंगे तो ये और भी ईजी हो जाएगा। अब मेरा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे अपना एक मिनट लें आप, पी डी एंड क्यू ये क्या होते हैं, इसकी एक अगर आप एग्जाम्पल देखें तो that would be great and then we will discuss again. Take your minute. P, D and Q, इन तीनों चीजों को देखिएगा प्लीज।
जी, तो आपको कुछ क्लियरेंस हुई होगी, अगर नहीं हुई तो अब एग्जाम्पल्स हम पुट ऑन करते हैं और एग्जाम्पल्स के अंदर आपको और भी क्लियर हो जाएगा। सिंपली हमारे पास एक पार्ट है ए आर का, एक पार्ट है आई का हमारे पास, और एक है मूविंग एवरेज का। ठीक है, लेट्स सी। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूं, अगर आपने इस तरीके से कोई लकड़ी के पीस रखे हुए हैं, ठीक है, वो आपने देखा होगा अक्सर औकात यूट्यूब पर वो एक छोटी सी ठीकरी, उसको मैं बोलूंगा पेबल को थोड़ा सा हिलाते हैं और वो पूरा ऐसे गिरती जाती हैं, गिरती जाती हैं और उसका डोमिनो इफेक्ट बनता जाता है। ऐसे ही है, अगर आप ये वाली पिछली लकड़ी को गिराते हैं तो ये अगली को गिराएगी और ये अगली को गिराएगी और इसका इफेक्ट अगली पे जाएगा, based on the difference between these two अगली पे जाएगा और एक ऐसा टाइम पॉइंट आएगा जहां पे यह जाके रुक जाएगा और पिछली सारी गिर जाएंगी ये वाली, लेकिन इससे अगली हमारे पास डोमिनो नहीं गिरेगी, या आप इसको एक पेबल कह लें या लकड़ी कह लें। अब होता क्या है, ऑटो रिग्रेसिव क्या करता है, ये आपको बताता है कि पिछली कितनी लकड़ियों का इसके गिरने पे इफेक्ट है, यानी कि पिछली कितनी चीजों ने इफेक्ट किया है इसके गिरने पे। ठीक है, इसको हम बोलते हैं ऑटो रिग्रेसिव, यानी कि पिछलियों का इफेक्ट अगली पे। इसकी मिसाल मैं एक और देता हूं, आप एक सीजन देख रहे हैं नेटफ्लिक्स के ऊपर, ये आपको जल्दी समझ आ जाएगा, या किसी और सीरीज को देख रहे हैं आप, और आपने दो दिन पहले देखी हैं दो एपिसोड, फिर आपने देखी हैं तीन एपिसोड, आज आपने देखी हैं चार एपिसोड। ठीक है, तो पिछले दो दिनों का इफेक्ट आज की एपिसोड देखने पे है, अगर है तो आपके पास यहाँ पे जो पी की वैल्यू है, यानी कि ए आर का जो पार्ट है वो आपके पास दो हो जाएगा, यानी कि पिछले दो दिनों का इफेक्ट है आपके आज चार एपिसोड देखने पे। ठीक हो गया, यानी कि पिछली कितनी वैल्यूज का इफेक्ट है टू हैव द वैल्यू जो आज आपने ऑब्जर्व की है। इसको हम बोलते हैं ऑटो रिग्रेसिव, यानी कि P, P is the order या number of time lags of the auto regressive model, यानी कि पिछली चीजों का करंट ऑब्जर्वेशन पे कितना इंपैक्ट है। ठीक है, अगर हम आज की बात कर रहे हैं, अगर हम कल की बात करें कि मैं कल कितनी एपिसोड देखूंगा, अगर वो पांच हैं और पिछली कितनी चीजों का इस पे इफेक्ट है वो हमारी पी की वैल्यू हो जाएगी, तो यूजुअली दो या तीन होगी ये, ठीक है, and we usually observe this value. ये उसी तरीके से जैसे हम हाइपर पैरामीटर ट्यून करते हैं कि पिछली कितनी वैल्यूज का इस पे इम्पैक्ट है। और अगर आप हाइपर पैरामीटर ट्यून कर रहे हैं तो आप क्या करते हैं, अक्सर औकात जीरो से दस तक लेके जो बेस्ट वैल्यू आपको रिजल्ट देती है you can actually observe that value. ठीक है, तो बेस्ट मॉडल हमारे पास वैसे आ जाता है, लेकिन पी की वैल्यू कुछ इस तरीके से आती है। अगर आप बात करें कि हमारे पास ये आ गई पी की वैल्यू, अब मैंने आपको लकड़ियों की एग्जांपल दी थी, अगर ये बिल्कुल स्ट्रेट पड़ी हैं तो ये बिल्कुल नहीं गिरेंगी, लेकिन जैसे ही ये डाउन हिल हैं या अप हिल हैं तो इनके गिरने में और इनकी वेलोसिटी के अंदर फर्क पड़ जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहां से कोई गिराता हूं लकड़ी, ये अगली वाली को एक तो गिराएगी और दूसरा थोड़ा सा स्लाइड करवा देगी। इसी तरीके से अगर मैं इधर से ऊपर को गिराता हूं तो ये सिर्फ गिराएगी और अगली वाली को पीछे को स्लाइड करवा देगी। तो ये जो इफेक्ट है जिसको हम ट्रेंड का इफेक्ट कहते हैं, हम क्या करते हैं इंटीग्रेशन के अंदर इस इफेक्ट को रिमूव कर देते हैं ताकि हमारे पास जो पिछली वैल्यूज हैं वो ही आए। ठीक हो गया। तो अगर हम इस ट्रेंड को रिमूव कर रहे हैं, इस चीज को हम डी पार्ट बोलते हैं, इसको बोलते हैं डिफरेंसिंग। डिफरेंसिंग का मतलब है कि पिछली में से अगली को जब हम रिमूव करते हैं उसमें से बिल्कुल उसके डाउन हिल या अप हिल का इफेक्ट जो है वो रिमूव आ जाता है। ठीक है, अगर आप सिर्फ एक ट्रेंड को रिमूव कर रहे हैं तो डी की वैल्यू आ जाएगी वन। अगर आप कोई ट्रेंड को रिमूव नहीं कर रहे तो इसका मतलब डेटा आपका ऑलरेडी स्टेशनरिटी के अंदर है। समझ रहे हैं बात को? अगर आपका डेटा इस तरीके से था और इस तरीके से था, आप दो डी को रिमूव कर रहे हैं तो दो आप यहाँ पे लिख देंगे। So you need to find out these trends और उस ट्रेंड्स की बेस पे आप इसे वैल्यू लगाते हैं। अक्सर औकात डीकम्पोज का फंक्शन आपको ट्रेंड की वैल्यू दे देता है। At that point you can have an idea कि हमने डी की वैल्यू क्या रखनी है। ठीक है, और यूजुअली आप अक्सर औकात जब डेटा को एडीएफ फंक्शन या एडीएफ, अ, जो मेथड है उसके साथ आप स्टेशनरिटी के अंदर कन्वर्ट करते हैं, वो बेसिकली क्या करता है, पहले आपका डेटा रैंडम है, मैं यहाँ पे बना देता हूँ, पहले आपका डेटा रैंडम हो रहा होता है, ठीक है, और उसके साथ साथ ट्रेंड जा रहा होता है। इसको आपने क्या करना होता है, ट्रेंड को रिमूव करके स्टेशनरिटी के अंदर करना होता है। सो आप क्या करते हैं, डिग्री वन फिर डिग्री टू आती है, वो बिल्कुल ही स्टेशनरिटी में ले जाता है। So these are the effects जो हम अभी देखेंगे अभी किस तरीके से एडीएफ का फंक्शन लगाते हैं। तीसरी चीज है मूविंग एवरेज। अब आपको मैं एक यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूँ कि ये मेरे पास तीन पॉइंट्स हैं, इन एक दो तीन, इन तीनों की अगर मैं एवरेज ड्रॉ करूं तो क्या बनेगी, समथिंग लाइक दिस। ऐसे ही ये वाली एवरेज इनकी बन गई, एक मैं मिसाल दे रहा हूं, और ये हमारे पास इसकी स्टैंडर्ड एरर बनेगी। यहां से ये वाला डिफरेंस।
ये जो डिफरेंस है। अब जैसे एवरेज आगे मूव करेगी, इसके पर भी तो मूव करेंगे ना, समझ रहे हैं बात को, इसके पर भी मूव करेंगे। अगर आप इसको एक तो कोन समझ लें तो इसका मतलब है कि ये जो कॉर्नर्स हैं इसको हम बोलते हैं रेजिड्यूल्स, रेजिड्यूल्स। जब एवरेज मूव करती है तो इसके रेजिड्यूल्स भी मूव करते हैं। यही जो ठीकरियां या मैंने जो लकड़ी के पीसेस यहाँ पे रखे हुए थे, पहला इफेक्ट था कि पिछलों का क्या इंपैक्ट है, दूसरा था कि उसके प्लेन का या ट्रेंड का क्या इंपैक्ट है। मूविंग एवरेज का मतलब है कि अगर पीछे से हवा चल रही है तो क्या उस हवा का कितना इफेक्ट है। हवा आप लगा लें कि ये वाली मूविंग एवरेज है और इसके जो पर हैं ये एक यहाँ पे तो चेंज आई है, लेकिन इसकी डायमेंशन की वजह से अगली, अगली के ऊपर कितना इंपैक्ट आ रहा है, यानी कि पिछली वैल्यू की रेजिड्यूज की वजह से अगली वैल्यू कितनी चेंज हो रही है। सो, ये तीनों इंपैक्ट मिला के हमारे पास एक ARIMA model बनता है। पी, डी और क्यू की वैल्यू हमारे पास इस तरीके से आती है। और अगर आपके पास पिछली एटलीस्ट दो दफा हवा के झोंके आए हैं, मतलब दो दफा रेजिड्यूज ने इसको तंग किया है, तो आप यहाँ पे क्यू की वैल्यू टू रख देंगे। सो यूजुअली हम क्या करते हैं, इन तीनों वैल्यू को रेंडमाइज करते हैं। डी की वैल्यू को हमें पता होता है या जीरो है या वन है। पी और क्यू को हम रेंडमाइज करके हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग के मेथड के थ्रू ज्यादा तरीकों से ये मतलब ARIMA का मॉडल बेस्ट निकालने के लिए जीरो से टेन, जीरो से टेन इस तरीके से रख लेते हैं। जो बेस्ट वैल्यू हमें रिजल्ट दे, खासतौर पे मीन स्क्वेयर्ड एरर और बाकी हमारे मैट्रिक्स के बेस पे, उसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ये पी डी क्यू जो है हमारे पास बड़ी मैटर करती है। अगर आपका डेटा स्टेशनरी है तो D is equal to zero होगा। अगर आपका डेटा जो है ट्रेंड के अंदर है then you have to find कि कितने ट्रेंड रिमूव करने हैं उसमें से। तो डी की वैल्यू चेंज करने से आपके डेटा की आउटपुट भी चेंज होती जाएगी, आपका प्लॉट भी चेंज होता जाएगा। And you will see in a minute now जब हम इसकी कोडिंग की तरफ चलेंगे। लेट्स सी, ऑब्वियसली यहाँ पे हमारे पास पॉइंट्स काफी हैं इसको देखने के लिए, आ, लेकिन मैं कुछ चीजें आपको बताना चाहूंगा कि अब हम ARIMA यूज क्यों करते हैं। ठीक है, यूज करने के लिए हमारे पास ARIMA model आ गया है। वाई डू वी यूज, क्यों हम मूविंग एवरेज और सिर्फ ऑटो रिग्रेसर और या डिफरेंट अदर models ही क्यों नहीं यूज कर लेते, ARIMA ही क्यों यूज करना है, why do we use this model? इसकी सिंपल एग्जांपल ये है कि ये आपको ऑटो कोरिलेटेड time series के बारे में best auto correlated time series, यानी कि जिस time series में अगले आने वाले पॉइंट्स का रिलेशनशिप हो जितने पिछले पॉइंट्स हैं या उनमें से कुछ पॉइंट्स जिनको हम ऑटो कोरिलेशन बोलते हैं, यानी कि हर पांचवा पॉइंट एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में, अगर हर दसवां पॉइंट एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट का अगर रिलेशन है, तो आपके पास बेस्ट परफॉर्म करता है ARIMA model.
ठीक है। सेकंड ये है कि ये आपको लेस डेटा के साथ अच्छी परफॉर्मेंस दे सकता है, यानी कि 40 पॉइंट्स एटलीस्ट आपको चाहिए होते हैं, बाकी models जो हैं उनके लिए ज़्यादा पॉइंट्स चाहिए होते हैं, तो लेस के साथ आपको बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकता है। और आपका बेसिकली शॉर्ट डिस्टेंस के लिए ये ज़्यादा बेहतर है। जैसे मैंने ऊपर आपको बताया था, यहाँ पे शॉर्ट टर्म forecasting के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। शॉर्ट डिस्टेंस यानी कि short term forecasting, for example अगर आप 5 से 15 या 20 के करीब करीब आप प्रेडिक्शन करना चाह रहे हैं, इट्स फाइन। ऑब्वियसली हर मॉडल ही शॉर्ट टर्म forecasting अच्छी करता है, बट ARIMA जो है वो अगले 10-15 दिन का बेस्ट रिजल्ट दे रहा होता है। तो जब आप, आपके पास अगली वैल्यू है उसको पीछे में ऐड करते जाएं तो आपको हमेशा 10 दिन का गैप मिलेगा। इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा कि पिछले डेटा की बेस पे आप करंट वेदर forecasting अगर आप कर रहे हैं या आप करंट, अ, स्टॉक मार्केट की प्रेडिक्ट कर रहे हैं तो वो कितना अच्छा रिजल्ट देगा आने वाले 5 दिनों में, फिर आहिस्ता आहिस्ता 10 दिनों के अंदर अंदर वो ख़राब हो जाएगा, फिर 15 दिनों की अगर प्रेडिक्शन करेंगे वो और बिल्कुल ख़राब होता जाएगा, तो वो आगे आगे ख़राब होएगा। लेकिन अगर आप 5 दिन को कंसेक्टिवली प्रेडिक्ट करते जाते हैं, फोरकास्ट करते जाते हैं, इट वुड परफॉर्म बेटर, ठीक है। तो इस वजह से ये ज़रूरी होता है। आ, अब अगली चीज़, इसकी एक्यूरेसी जो है वो बड़ी ज़बरदस्त है अगर आप इसकी अजम्पशन को मीट करते हैं। और आपको पता है बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं वो अगर प्रेडिक्शन उनकी या फोरकास्ट ही ख़राब हो तो उनका तो लाखों का, बिलियंस का, डॉलर्स का, मिलियंस डॉलर्स का नुकसान हो जाता है। तो अगर उनको hyper parameter tuned ARIMA, SARIMA या एरीमैक्स मॉडल के ऊपर forecasting मिल रही हो तो वो काफ़ी ज़्यादा नुकसान से बच जाते हैं। इस वजह से इसकी एक्यूरेसी जो है that performs very well as compare to other models. Other models कौन से हैं? मूविंग एवरेज के या ऑटो रिग्रेसिव models जो हैं। तो ये इन दोनों का कॉम्बिनेशन है, इस वजह से ये अच्छा परफॉर्म करता है। ऑब्वियसली अगर सीजनैलिटी आएगी तो सरीमैक्स लग जाएगा, अगर आप इनपुट्स मल्टीपल ऐड करेंगे तो आपके पास एरीमैक्स लग जाएगा, but this performs well. Then अगली चीज ये है कि जनाब बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए आप शॉर्ट टर्म डेटा के ऊपर भी इसको लगा सकते हैं। यानी कि फॉर एग्जांपल एक मिसाल मैं देता हूँ कि जो मार्केट रिसर्च की स्ट्रेटजीज होती हैं उसके अंदर भी ARIMA model जो है वो यूज़ किया जा सकता है। अगर आपकी कंपनी पाकिस्तान के अंदर है और आप इसको ग्लोबल लेवल पे लेके जाना चाहते हैं तो आप कुछ दिनों के डेटा के बेस पे भी इसकी प्रेडिक्शन कर सकते हैं कि हमारा स्टॉक जो है वो इस कंट्री के अंदर कितना ऊपर जाएगा। But this is very rare, क्योंकि लोग जो हैं वो और भी काफ़ी इनपुट्स लेते हैं, सिर्फ इसकी बेस पे ही काम नहीं करते। अब uh, हम चलते हैं कोडिंग की तरफ। कोडिंग के अंदर इसको और, और भी अच्छे तरीके से परफॉर्म करते हैं, then you will see a difference. जो चीज़ें अभी सीखी हैं उसके बारे में हम वहाँ पे देखते हैं।